है। अभी के लिए कंट्रोल एस से सेव करा हमने और अपने ब्राउजर पे जाके और रिफ्रेश कर देते तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल ब्लैंक पेज है। तो अभी के लिए हमने यहाँ पे सी एस एस का इस्तेमाल करना है। तो सी एस एस मैंने ऑलरेडी आपको बताया क्या चीज़ है, एक बार थोड़ा सा और इसके बारे में जान लेते हैं। तो जो सी एस एस है वो होती है कास्केडिंग स्टाइल शीट यानी सी एस एस। अब सी एस एस क्या चीज़ है, देखो ऑलरेडी मैंने आपको एच टी एम एल बता दिया। किसी भी वेबसाइट में कोई भी फील्ड बनानी है, कोई भी इमेज देनी है, या फिर कोई भी पर्टिकुलर टेक्स्ट देना है, इनपुट फील्ड बनानी है, या फिर वीडियो लाना है, ऑडियो लाना है, या फिर कोई टेक्स्ट लिखना है, पैराग्राफ लिखना है, तब हम एच टी एम एल का इस्तेमाल करते हैं। यानी पर्टिकुलर उस वेबसाइट का मटेरियल लाने के लिए हम एच टी एम एल का इस्तेमाल करते हैं, जो उस चीज़ का स्केल्टन है, ढांचा है, डाटा है, उस चीज़ को लाने के लिए। वहीं उसको साज सजावट करने के लिए, उसको खूबसूरत बनाने के लिए या गुड लुकिंग या फिर प्लेजेंट सा बनाने के लिए हम उसमें इस्तेमाल करते हैं सी एस एस का। यानी आपकी बॉडी का जो आपका मेन डाटा है वो है आपकी हड्डी, मतलब आप हड्डियों के बगैर आपका शरीर ही नहीं दिखेगा, यानी आपका डाटा के बिना आपकी वेबसाइट ही नहीं दिखेगी। तो इसी तरीके से हड्डी ही है आपकी एच टी एम एल, आपके शरीर की, यानी आपकी वेबसाइट की। वहीं उसको साज सजावट करने के लिए, एक शरीर का रूप देने के लिए स्किन चाहिए होती है, और मतलब आईज वाइज ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं एक शरीर के ऊपर अच्छा से दिखने के लिए। उस वेबसाइट को थोड़ा अच्छा दिखाने के लिए, उसमें थोड़ा बहुत साज सजावट करने के लिए उन मटेरियल्स की साज सजावट करनी होती है। मतलब सी एस एस उसके ऊपर एक तरीके की मैनिपुलेशन देती है। जैसे कि आपका नॉर्मल सा टेक्स्ट है, एक नॉर्मल से डिफॉल्ट टेक्स्ट में आपने लिखा हुआ है टेक्स्ट, ठीक है, तो उसको अगर आपको कलर चेंज करना है, फॉन्ट चेंज करना है, बड़ा करना है, उसे उसमें एनिमेशन देने हैं, तो इन सब चीज़ों के लिए हम यहाँ पे सी एस एस का इस्तेमाल करते हैं। C S S cascading style sheet, styling के लिए हमारे पास लैंग्वेज आ जाती है। तो आप सी एस एस के बारे में यहाँ पे जानने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया सी एस एस इसकी फुल फॉर्म क्या है। सी की होती है कास्केडिंग, कास्केडिंग, और कास्केडिंग हो गया, एस से हो गया स्टाइल, और स्टाइल के बाद एस से हो गया शीट। तो ये एक तरीके की आपकी एक्सटर्नल फाइल भी बन सकती है, इंटरनल फाइल भी बन सकती है। अगर आप इसे इंटरनली यूज करना चाहते हो, आपकी एच टी एम एल फाइल के अंदर एक्सटर्नल फाइल ना बनाकर, तो आपको करना क्या है, स्टाइल का टैग लगाना है अपने एच टी एम एल फाइल के अंदर, और उसको क्लोजिंग टैग लगाना है इस तरीके से स्टाइल, और जस्ट इसके अंदर ही आपको सारी के सारी एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज देते हुए चले जानी है। वहीं अगर आप एक्सटर्नली इसे यूज करना चाहते हो तो स्टाइल डॉट सी एस एस नाम की आपको अलग से फाइल बनानी है उसी वेबसाइट के फोल्डर के अंदर, और उसे लिंक करना है अपनी एच टी एम एल फाइल से with the help of link tag. आपको लिंक टैग का इस्तेमाल करना है, ऑलरेडी मैंने बता दिया। लिंक टैग में आपको रिलेशन देना है आर ई एल के अंदर स्टाइल शीट का। स्टाइल शीट का रिलेशन देने के बाद यहाँ पे एच रेफ की मदद से इसकी लोकेशन दे देनी है, और लोकेशन देने के बाद टाइप बता देना है इसका। टाइप क्या होता है, सी एस एस टेक्स्ट। वो सब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है जब मैंने आपको लिंक टैग बनाया था, बताया था अभी हेड के अंदर एच टी एम एल वाले सेक्शन में। तो वो सब आप कर रही लोगे, एक्सटर्नल किस तरीके से अटैच करते हैं। वही मैं यहाँ पे आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास जो ये होते हैं सी एस एस, उसके अंदर हम एलिमेंट्स को टारगेट किस तरीके से करते हैं। अब जैसे कि हमने यहाँ पे अपने एच टी एम एल में पैराग्राफ का टैग बना रखा था, पैराग्राफ के अंदर हमने पर्टिकुलर कोई टेक्स्ट लिख रखा था, तो हमें अगर इसे टारगेट करना है अपनी सीएसएस के अंदर, तो हमें सीएसएस की फाइल में या फिर टैग के अंदर क्या करना पड़ेगा, उस टैग को पर्टिकुलर जितने भी टैग हैं पी नाम से आपकी पूरी फाइल में, आपकी एचटीएमएल के पेज में जितने भी पैराग्राफ टैग हैं, अगर सभी को एक ही प्रॉपर्टी प्रोवाइड करनी है तो आपको जस्ट पी टैग अपने वहां पे स्टाइल शीट में लिखना है। उसके आगे आपको यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस ओपन करने हैं और नीचे की साइड आपको क्लोज कर देने हैं। और यहाँ पे जो भी आप यहाँ पे प्रॉपर्टीज लगाओगे वो सब कहाँ डिस्प्ले होंगी, सभी पैराग्राफ टैग्स के अंदर, ठीक है, सभी पैराग्राफ टैग के अंदर। वहीं अगर आपको पर्टिकुलर एक ही पैराग्राफ टैग को टारगेट करना है तब आपको उस केस में क्या करना है, आपको पैराग्राफ टैग लेना है, इसके बाद स्पेस देके उसमें क्लास ऐड कर देनी है, ठीक है, क्लास, और क्लास के अंदर आपको क्या कर देना है, उसकी क्लास दे देनी है। जैसे क्लास में देना चाहता हूं पैरा, पैरा वन, पैरा वन आपने इसकी क्लास दे दी, और वहीं इसके अंदर आप और भी यहाँ पे पैराग्राफ देना चाहते हो, पैराग्राफ क्लास, और इसकी भी आप देना चाहते हो पैरा वन, ठीक है। तो जिस जिसकी आप पैरा वन क्लास दोगे तो वो एक क्लास के अंदर आ जाएंगे। जैसे कि आपने क्लासेस ऑब्जेक्ट पढ़े होंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में, तो जितने भी आप यहाँ पे मल्टीपल चीजों को एक क्लास के अंदर रखोगे और उस पर्टिकुलर क्लास को कहीं यूज करना चाहते हो तो वो सारे के सारे मेंबर आप उस जगह पे यूज कर सकते हो। तो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे है, जो भी क्लासेस है आपकी, क्लास के अंदर जिन जिन टैग को आप यहाँ पे रखोगे और फिर आप यहाँ पे अपनी सीएसएस पे जाके उस क्लास को टारगेट करोगे तो उन पर्टिकुलर टैग्स के ऊपर वो प्रॉपर्टीज यहाँ पे अप्लाई हो जाएंगी। अब देखो यहाँ पे मैंने मेरी पूरी फाइल में 10 पैराग्राफ के टैग है, तो मैंने तीन में क्लास दी है, तीन पैराग्राफ्स में, और तीनों में सेम क्लास दी है। तो मैं क्या करूंगा, हैश लिखूंगा, हैश लिखने के बाद मैं सिंपल उस क्लास का नाम दे दूंगा पैरा वन, ठीक है, पैरा वन, और इसके बाद कर्ली ब्रेसेस ओपन करूंगा और उसके अंदर जो प्रॉपर्टीज लिखूंगा तो पैरा वन नाम से जिन जिन भी टैग्स के अंदर वो क्लास है तो वहां वहां वो प्रॉपर्टीज यहाँ पे लग के अप्लाई हो जाएंगी, ठीक है। पर्टिकुलर अगर मेरे को सिंपल एक ही टैग को यहाँ पे इस्तेमाल करना है, एक ही टैग के अंदर मेरे को प्रॉपर्टी प्रोवाइड करनी है, तो मैं यहाँ पे आईडी का इस्तेमाल करूंगा। आईडी का इस्तेमाल कैसे करूंगा, मैं सिंपल क्या लिखूंगा, पी लिखूंगा, आईडी लिखूंगा, आईडी के अंदर मैं यहाँ पे यूनिक आईडी दूंगा, मतलब इसके अलावा मैं किसी और को भी ये आईडी नहीं प्रोवाइड कर सकता। मैं इसको आईडी दे देता हूँ वन, वन सी, वन सी नाम से, वन और सी, तो ये मैंने इसको आईडी दे दी है। तो अगर अब मेरे को सिंपल इसी को यहाँ पे टारगेट करना है तो मैं अपनी सीएसएस में जाके क्या लिखूंगा, डॉट लिखूंगा, वन सी लिख दूंगा और जस्ट कर्ली ब्रेसेस यहाँ पे अपना ओपन करके यहाँ पे जो भी प्रॉपर्टी प्रोवाइड करूंगा वो कहाँ पे रिफ्लेक्ट होगी, इस वाले पैराग्राफ पे, क्योंकि मैंने इसकी आईडी यहाँ पे टारगेट कर ली है डॉट और उस आईडी का नाम, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको क्लासेस किस तरीके से टारगेट करते हैं, पर्टिकुलर टैग किस तरीके से टारगेट करते हैं, पर्टिकुलर आईडी किस तरीके से टारगेट करते हैं, मैंने यहाँ पे आपको बता दिया, ठीक है। तो सभी टैग्स पे अप्लाई होगी अगर आप डायरेक्ट टैग का इस्तेमाल करोगे। पर्टिकुलर क्लासेस का इस्तेमाल करोगे तो उस क्लासेस जिस जिस के पास है वो वाली उन सब में अप्लाई होगी। वहीं आईडी का इस्तेमाल करोगे तो पर्टिकुलर उसी टैग पे अप्लाई होगी जिसमें वो आपने आईडी दी है।
आई होप आपको आईडी क्लास या फिर पर्टिकुलर टैग को टारगेट करने का थोड़ा सा थ्योरेटिकल नॉलेज यहाँ पे हो गया होगा। पर्टिकुलर अब यहाँ पे हम प्रैक्टिकली काम करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। सो, अब बिना ज़्यादा देर करे लेट्स गेट स्टार्टेड तो अब मैं स्टाइल डॉट सी के अंदर आ चुका हूँ मैं अपने सैंपल डॉट एच पे दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे एक टैग बना देता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको टेक्स्ट के रिलेटेड यहाँ पे काम करके दिखा दूंगा। तो टेक्स्ट से रिलेटेड मैं काम कर देता हूँ। उससे पहले एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे आपको सबसे पहले एक छोटा सा नमूना करके दिखा देता हूँ। अभी के लिए देखो मैंने यहाँ पे एक्सटर्नल यहाँ पे फाइल मैंने लिंक कर रखी है। अगर आप यहाँ पे देखोगे लिंक रिलेशन स्टाइल शीट और ये मेरी टाइप है और ये मेरा एच है। तो ये फाइल मेरी लिंक्ड है मेरी इस फाइल से। तो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मेरा जो बॉडी टैग है ये रहा। और अगर मैं इसे सिंपल अपने वेब ब्राउजर पे ओपन करूंगा तो मेरा सिंपल कुछ भी आउटपुट नहीं आ रहा क्योंकि मैंने सब कुछ कमेंट डाउन कर रखा है। अगर मैं अपनी स्टाइल डॉट सी एस एस में जाऊंगा तो मेरे को अब इस बॉडी टैग को यहाँ पे टारगेट करना है। तो बॉडी टैग तो एक ही होता है हमारी एक एच टी एम एल की फाइल पे, तो मैं जस्ट यहाँ पे सिंपल बॉडी टैग का इस्तेमाल इस तरीके से कर सकता हूँ। मैं लिखूंगा बॉडी, फिर अपने कर्ली ब्रेसेस ओपन कर लूंगा, तो ये मेरे कर्ली ब्रेसेस ओपन हो गए। अब मैं यहाँ पे अगर बॉडी का बैकग्राउंड देना चाहूँ, यानी अपने वेब पेज का बैकग्राउंड देना चाहूँ, तो मैं डायरेक्ट दे सकता हूँ। मेरे को क्या करना है, मेरे को टैग का नाम लेना है या आईडी का नाम लेना है या क्लास का नाम लेना है, और इसके बाद उसकी जो प्रॉपर्टी है, ठीक है, प्रॉपर्टी यहाँ पे देनी है, प्लस उसकी प्रॉपर्टी की क्या वैल्यू होगी उस प्रॉपर्टी के आगे उसकी वैल्यू दे देनी है। ठीक है, कैसे देनी है, मैं यहाँ पे प्रॉपर्टी लूंगा, जैसे मेरे को बैकग्राउंड का कलर चेंज करना है या फिर बैकग्राउंड में फोटो चेंज करनी है तो उस हिसाब से मेरे को देना है। देखो मेरे को पहले कलर चेंज करना है तो मैं लिखूंगा बैकग्राउंड कलर, ठीक है, बैकग्राउंड कलर, और मैं जो भी कलर लिखना चाहता हूँ मैं उसका कोड भी दे सकता हूँ, मैं उसका नाम भी दे सकता हूँ, प्लस मैं उसकी आरजीबी वैल्यू भी दे सकता हूँ। तो तीनों चीजें करके दिखाता हूँ। जैसे कि मेरे को देना है ब्लैक कलर, तो ब्लैक कलर का मैं कोड दे सकता हूँ हैश छह बार एफ, सॉरी ये तो व्हाइट का होता है, छह बार जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा ब्लैक कलर आ चुका है। जस्ट अपने ब्राउजर को ओपन करूंगा तो यहाँ पे रिफ्रेश कर दूंगा, तो रिफ्रेश करने के बाद ये ब्लैक कलर का हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप कलर चेंज कर सकते हो। मैं दूसरा डिफरेंट कलर करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अभी कोड दिया था, मैं यहाँ पे नंबर, कलर का नेम भी दे सकता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ ग्रीन, तो मैं यहाँ लिख दूंगा ग्रीन। तो मैं जस्ट ग्रीन लिखने के बाद कंट्रोल एस से सेव करूंगा, अपने पेज पे जाके रिफ्रेश कर दूंगा, तो यहाँ ये ग्रीन हो जाएगा। तो colour code number plus RGB value, RGB value देना चाहते हो तो आप यहाँ पे आरजीबी वैल्यू भी दे सकते हो, प्लस आप इस तरीके से कलर कोड भी दे सकते हो। तो ये मेरी आरजीबी वैल्यू आ गई। तो इसमें आपको तीन वैल्यूज देनी होती है, इससे आपका कलर डिसाइड होता है। कंट्रोल एस से सेव करूंगा, यहाँ पे जाके यहाँ पे रिफ्रेश करा तो मैंने देखो वही कलर आ गया है। इस तरीके से आप यहाँ पे कलर सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको होवर करने पे ऑप्शन भी आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे ऊपर यहाँ क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन भी आ जाएगा, आप यहाँ से भी कलर सेलेक्ट कर सकते हो, ट्रांसपेरेंसी सेलेक्ट कर सकते हो, कितना ट्रांसपेरेंट रखना है, प्लस आप यहाँ से कलर इस तरीके से दे सकते हो। ठीक है, यहाँ पे जाके रिफ्रेश करना है तो आपका कलर बैकग्राउंड का चेंज हो जाएगा। तो अगर कलर चेंज करना है तो आप कलर दे सकते हो। अगर आपको यहाँ पे कलर के पीछे बैकग्राउंड लगाना है, आपको फोटो लगानी है कोई, तो आप वो भी काम कर सकते हो। कैसे करोगे, आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी लेनी है बैकग्राउंड इमेज, बैकग्राउंड इमेज लेनी है और बैकग्राउंड इमेज में आपको जस्ट यूआरएल प्रोवाइड करना है, यूआरएल।
URL के बाद जस्ट आपको यहाँ पे उस पर्टिकुलर फ़ाइल की लोकेशन दे देनी है। अगर आपको पर्टिकुलर लोकेशन देनी है तो आपको सिंगल कोटेशन मार्क लेने हैं, दो डॉट लेने हैं। इसके बाद आपको हाइफन का इस्तेमाल करके उस पर्टिकुलर जो आपकी फ़ाइल का जो एड्रेस है, जैसे जो भी एड्रेस है आपका, उस पर्टिकुलर एड्रेस को यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है। जैसे जो भी आपका जैम्प के अंदर है, जहाँ पे भी है, उस पर्टिकुलर इस तरीके से उस फोल्डर की लोकेशन आपको प्रोवाइड करनी है। लास्ट में उस फ़ाइल का नेम दे देना है। अगर सेम फोल्डर में है तो आपको जस्ट उस फ़ाइल का नाम प्रोवाइड कर देना। मेरा है कार्स डॉट जेपीजी नाम से, तो मैं उस पर्टिकुलर फ़ाइल का नेम प्रोवाइड कर दूँगा। कंट्रोल से सेव करूँगा, यहाँ पे जाके रिफ्रेश करूँगा तो मेरी वो इमेज आ चुकी है। अभी के लिए पूरे पेज पे आ रही है। तो इसके बाद मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ बैकग्राउंड को। यहाँ पे आप और भी कुछ काम कर सकते हो बैकग्राउंड के ऊपर। जैसे आप बैकग्राउंड का साइज देना चाहते हो तो साइज इसका कैसे रखना चाहते हो, कंटेन में रखना चाहते हो, कवर रखना चाहते हो। कवर अगर मैं आप कंट्रोल एस करता हूँ, कंट्रोल कवर करके, तो मैं यहाँ पे आप देख सकते हो फुल स्क्रीन पे आपकी आ जाएगी कवर करना। मतलब पूरा का पूरा बैकग्राउंड अगर आप कवर करना चाहते हो उस इमेज के साथ, तब आप कवर का इस्तेमाल कर सकते हो। वहीं अगर आप यहाँ पे बैकग्राउंड को रिपीट नहीं करना चाहते तो कई बार होता है ना आपकी इमेज जो है कम रेजोल्यूशन की होती है तो आपका यहाँ पे रिपीटेशन होने लगता है। अगर मैं यहाँ पे जूम आउट करता हूँ, अभी जूम आउट नहीं होगा बिकॉज यहाँ पे आपका जो ये पूरा की पूरी इमेज है वो बैकग्राउंड को कवर करके बैठी है। अगर यहाँ पे कुछ इस तरीके का हो कि आपकी इमेज का रेजोल्यूशन का मैं इस तरीके से आ रही है, इतना साइज है, तो यहाँ पे आपकी इमेज कई बार रिपीट होने लगती है। तो उस रिपीटेशन से बचने के लिए यहाँ पे बैकग्राउंड रिपीट में आप जाओ, बैकग्राउंड रिपीट आपको मिल जाएगा यहाँ पे बैकग्राउंड रिपीट। देखो बैकग्राउंड पोजीशन ये रहा बैकग्राउंड रिपीट, इसमें आप नो रिपीट कर दो तो यहाँ पे आपकी इमेज जो है कभी भी रिपीट नहीं होगी। तो इस तरीके से बैकग्राउंड की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती हैं, आप यहाँ पे एक एक करके एक्सप्लोर कर सकते हो। तो बैकग्राउंड मैंने यहाँ पे आपको बता दिया, ये सारी आप यहाँ पे कर सकते हो काम। इसके बाद यहाँ पे मैं आपको कुछ और दो चार प्रॉपर्टीज बता देता हूँ बेसिक बेसिक सी। जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ पैराग्राफ, पैराग्राफ का टैग बनाया, यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिख देता हूँ, this is sample text edit from C S S, control S से सेव किया। अपने बैकग्राउंड वाली चीज़ों को यहाँ पे मैं कमेंट डाउन कर देता हूँ। इसके बाद बॉडी के नीचे जाऊँगा मैं, और बॉडी के नीचे जाने के बाद यहाँ पे मैं नए टैग को ले लूँगा, कौन सा, पैराग्राफ का टैग। पैराग्राफ का टैग ले लिया मैंने। अब इसके अंदर मैं प्रॉपर्टी यहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ। अभी के लिए मैं तो जस्ट इसे ओपन करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, तो यहाँ पे देखो मेरा टेक्स्ट लिखा आ रहा है, बेसिक सा टेक्स्ट है, कुछ भी यहाँ पे मैनिपुलेशंस नहीं है। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसका कलर चेंज करता हूँ। तो कलर के लिए मैं क्या लिखूंगा, कलर। कलर के बाद मैं कलर प्रोवाइड कर दूंगा, मैं इसका ग्रीन कर देता हूँ। ग्रीन करने के बाद यहाँ जाऊंगा, रिफ्रेश करूंगा तो ये कलर इसका ग्रीन हो चुका है, आप देख सकते हो। तो मैं इसका साइज दे देता हूँ। तो साइज देने के लिए मैं यहाँ पे जाऊंगा, लिखूंगा फॉन्ट साइज। फॉन्ट साइज के बाद मैं यहाँ पे लार्ज, लार्जर, मीडियम ये सब भी कर सकता हूँ। लार्जर करूंगा तो यहाँ पे लार्जर में जो वैल्यू होगी वो यहाँ पे आ जाएगी, लेकिन मैं इसका लार्जर वार्जर की जगह मैं यहाँ पे सिंपल पिक्सल्स में भी दे सकता हूँ। पिक्सल से मैं अपने अकॉर्डिंग जितना रखना चाहूँ उतना रख सकता हूँ। मैं 56 पिक्सल रख देता हूँ, यहाँ जाके रिफ्रेश करूंगा तो ये 56 पिक्सल जितना बड़ा हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ पे आप ये प्रॉपर्टी लगा सकते हो। इसके बाद इसका फॉन्ट चेंज करना है तो फॉन्ट फैमिली का इस्तेमाल कर सकते हो। फॉन्ट फैमिली में यहाँ पे आपके पास बहुत सारे फॉन्ट्स होते हैं। कर्सिव रखना चाहता हूँ, कर्सिव रख दूंगा, यहाँ रिफ्रेश कर दूंगा तो यहाँ पे ये अप्लाई हो जाएगा। वहीं आप कोई एक्सटर्नल फॉन्ट यहाँ पे रखना चाहते हो, जैसे कि मैं रखना चाहता हूँ यहाँ पे गूगल से कोई डाउनलोड करके, तो मैं यहाँ जाऊंगा, सिंपल लिखूंगा गूगल फॉन्ट्स, फॉर सी एस एस तो ये मैं लिख के जाऊँगा तो सबसे पहले fonts dot Google dot com की वेबसाइट आ जाएगी। इस वेबसाइट पे जाऊँगा मैं। को जो भी फॉन्ट अच्छा लग रहा है मैं सिंपल उसे सिलेक्ट कर सकता हूँ। जैसे कि मेरे को कोई फॉन्ट यहाँ पे पसंद आ जाए तो मैं उस फॉन्ट को किस तरीके से अपने प्रोजेक्ट में यूज़ करूँगा बता देता हूँ। Just like just like just like just like मेरे को ये वाला फॉन्ट अच्छा लग रहा है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद मैं जस्ट इसमें स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाऊँगा तो यहाँ पे मेरे को देखने को मिल रहा है पॉपुलर पेयरिंग्स जो भी है मेरे यहाँ पे। मैं जस्ट इस प्लस पे क्लिक करूँगा, जो भी मेरे को इसका साइज़ चाहिए तो मैं यहाँ पे रेगुलर साइज़ चाहिए रेगुलर पे क्लिक करके यहाँ प्लस पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो उस पर्टिकुलर फॉन्ट का मेरे पास यहाँ पे लिंक आ रहा है, ठीक है। तो मैं जस्ट इस लिंक को यहाँ पे यहाँ पे इनहेरिट कर सकता हूँ। किस तरीके से इनहेरिट करूँगा, मैं यहाँ पे इसे कॉपी कर लूँगा और कॉपी करने के बाद कहाँ जाऊँगा, अपने एच पार्ट पे जाऊँगा और यहाँ पे जाके मेटा टैग के आसपास यहाँ पे जाके इसे पेस्ट करा दूँगा कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे उसका एपीआई कनेक्ट हो जाएगा गूगल एपीआई मतलब अपने प्रोजेक्ट के साथ। अब मैं जस्ट यहाँ पे जाऊँगा और इस पर्टिकुलर फॉन्ट का नाम यहाँ से कॉपी कर लूँगा इस तरीके से। कॉपी और जस्ट अपनी सीएसएस में जाके सीएसएस में पेस्ट करा दूँगा। कंट्रोल एस से सेव करूँगा और अपने पेज को जाके रिफ्रेश करूँगा इस तरीके से। तो यहाँ पे देखो वो रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो इस तरीके से आपको गूगल फॉन्ट को भी इंपोर्ट करना आना चाहिए। तो गूगल फॉन्ट भी आपको बता दी किस तरीके से इंपोर्ट कर सकते हो, प्लस यहाँ पे जो आपके बाय डिफॉल्ट होते हैं वो सब भी आप यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो इसके बाद फॉन्ट साइज हो गया, फॉन्ट फैमिली हो गया, और भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। जैसे कि फॉन्ट लिखूंगा तो यहाँ पे वेट है, वेट अगर मैं इसका बोल्ड बोल्ड करना चाहूँ वो सब कर सकता हूँ। देखो बोल्ड, बोल्डर, लाइट, लाइटर, ये सारी चीज़ें होती हैं। बोल्ड करा है मैंने, रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पे बोल्ड हो जाएगा ये। और अंडरलाइन पंडरलाइन जो भी आप करना चाहो यहाँ पे कर सकते हो, देख सकते हो। फॉन्ट स्टाइल, स्टाइल पे आप इटैलिक करना चाहते हो और जो भी करना चाहते हो यार कर सकते हो। मैं यहाँ पे इटैलिक कर देता हूँ, कंट्रोल एस से सेव करूंगा, यहाँ जाके रिफ्रेश कर दूंगा, इटैलिक हो जाएगा। और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे कि फॉन्ट लिख के मैं यहाँ पे variant, display, feature, stretch, kerning, language override, size adjust, synthesis, ये सारी आप खुद से एक्सप्लोर करोगे, आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेनेशन आगे मिलते हुए चले जाएंगे। पैराग्राफ टैग हो गया, इसके बाद इसे जस्ट यहाँ पे कमेंट डाउन कर देंगे, अगले टैग की तरफ बढ़ते हैं। तो अभी यहाँ पे पैराग्राफ बता दिया मैंने आपको, इसे जूम आउट कर देंगे, इसे मतलब कमेंट डाउन कर देंगे। इसके बाद मैं आपको क्या बताऊं, मैं इसके बाद आपको बता देता हूं दो चार टैग्स और। देखो टेबल आप यहाँ पे बना सकते हो, टेबल के लिए टेबल आर टेबल का टैग आता है हमारे पास, तो टेबल में हम जो भी टेबल क्रिएट करना चाहते हैं हम यहाँ पे अपने एच टेबल के अंदर टेबल भी क्रिएट कर सकते हैं। ये सब मैं आपको यहाँ पे अभी नहीं बता रहा हूँ, बेसिक जब इसकी प्लेलिस्ट बनेगी तब आपको अच्छे से समझ आएगा कि किस तरीके से कैसे टैग्स यहाँ पे क्रिएट किए जाते हैं। तो यहाँ पे इतने सारे काम हो चुके हैं, तो एक दो आपको प्रॉपर्टीज़ और बता देता हूँ मैं, जैसे कि यहाँ पे हम पिक्चर्स की प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। पिक्चर्स हम किस तरीके से यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सिंपल एक पिक्चर ले आता हूँ इमेज से, I M G S R C, S R C में हम कार्स डॉट जी पी जी ही ले आते हैं। और जस्ट इतना मैंने किया है, कंट्रोल एस से सेव कर दिया है और अपने इस ब्राउजर पे जाके रिफ्रेश कर दूंगा तो यहाँ मेरी इमेज आ चुकी है। अभी मैंने कुछ भी इसमें प्रॉपर्टी वॉपर्टी नहीं दी है। अब मैं क्या करता हूँ, अपने स्टाइल पे जाता हूँ और यहाँ पे इमेज पे ले आता हूँ, इमेज, ठीक है, इमेज। अब यहाँ पे देखो मैं क्या करता हूँ, इस पर्टिकुलर टैग को टारगेट ना करके आईडी को टारगेट करता हूँ। आईडी टारगेट करने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको आईडी प्रोवाइड कर दूंगा। आईडी, आईडी में दे देता हूँ इमेज, कंट्रोल एस से सेव करूंगा, अपने यहाँ पे जाऊंगा, यहाँ पे आईडी के लिए डॉट लिखूंगा, इमेज लिख दूंगा। अब जो भी यहाँ पे काम करूंगा वो सिंपल डॉट इमेज जो यहाँ पे आपकी आईडी होगी, यानी इस वाले टैग के अंदर वो आईडी है तो वहीं पे रिफ्लेक्ट होगा। अगर मैं इसकी विड्थ हाइट यहीं पे सेट कर दूं, विड्थ, विड्थ इसकी सेट कर देता हूँ मैं फाइव एट फिफ्टी पिक्सल, और मैं इसकी हाइट भी सेट कर देता हूँ H E I G S T height, height कर देता हूँ थ्री हंड्रेड फिफ्टी पिक्सल, हाइट भी सेट कर दी है। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था यहाँ पे, ये जो डॉट होता है ये आपकी आईडी के लिए नहीं होता है, सॉरी मैं अब याद आ गया मुझे, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया। आपका डॉट जो होता है वो क्लास के लिए होता है। अगर आप यहाँ पे आईडी यूज़ करना चाहते हो तो आप हैश का इस्तेमाल करोगे, ठीक है। आईडी के लिए आपका यहाँ पे हैश होता है, प्लस अगर आप क्लास का इस्तेमाल करते हो तो वहाँ पे आपके लिए डॉट होता है। तो इतनी चीज़ को याद रखना, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था। तो हैश से आप यहाँ पे अपना इस्तेमाल कर सकते हो अपने उसका आईडी का। तो आईडी इस्तेमाल करने के लिए मैं यहाँ पे अब क्या करूँगा, इतना काम कर दिया मैंने, अब जाके इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। तो रिफ्रेश करने पे आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमारी इमेज आ रही है। तो जो भी हाइट विड्थ दी है उसी हिसाब से हमारी यहाँ पे आ रही है। हाइट इसकी थोड़ी सी इंक्रीज करनी पड़ेगी, हम यहाँ पे 450 कर देते हैं, कंट्रोल एस से सेव करेंगे, रिफ्रेश कर देंगे तो वहाँ पे हाइट एडजस्ट हो जाएगी। हाइट एडजस्ट विड्थ एडजस्ट करने के लिए आपको समझ में आया। तो हाइट विड्थ हो गई। हाइट विड्थ के बाद अगर मैं आपको दिखाऊं तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो इसके बिल्कुल कॉर्नर्स आपके शार्प दिख रहे हैं, ये एकदम रेक्टेंगुलर इमेज है। अगर मैं इसकी बॉर्डर देना चाहता हूँ तो बॉर्डर में मैं यहाँ पे रेडियस दे सकता हूँ, बॉर्डर रेडियस मैं यहाँ पे दे देता हूँ ट्वेंटी थ्री पिक्सल्स। तो यहाँ पे इसके जो एजेस हैं वो थोड़े कर्व हो जाएंगे। देखो रिफ्रेश करूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो इसके एजेस कर्व हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे बॉर्डर का रेडियस भी दे सकते हो। सिंपल आप इमेज पे बॉर्डर देना चाहते हो तो आप बॉर्डर भी दे सकते हो। इस तरीके से बॉर्डर आप यहाँ पे देख सकते हो, जहाँ से भी टॉप से देनी है, लेफ्ट से देनी है, राइट से देनी है, ये सब आप यहाँ पे काम कर सकते हो। तो ये सारी प्रॉपर्टीज आप खुद से यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। अभी मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट बनाऊंगा तब आपको बहुत सारी प्रॉपर्टीज और भी जानने को मिलेगी। मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, अभी के लिए इतना सीएसएस के लिए काफ़ी है, आगे हम सीएसएस और अच्छे से जानेंगे जब हम प्रोजेक्ट बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे सीएसएस में हमारे पास एक बॉक्स मॉडल होता है। किसी भी पर्टिकुलर कंटेंट को टारगेट करने के लिए एक यहाँ पे नॉलेज होनी जरूरी है कि किस तरीके से हम उसे टारगेट करेंगे, किस तरीके से उसकी जो लोकेशन है उसे एडजस्ट करेंगे, या फिर उसमें किस तरीके से हम प्रॉपर्टीज अप्लाई करेंगे। तो अगर मैं आपको बॉक्स मॉडल बताऊं तो मैं यहाँ पे गूगल पे जाता हूँ, लिखता हूँ C S S box model. तो C S S box model जाता हूँ, यहाँ पे इमेजेस पे जाता हूँ, तो यहाँ पे मेरे पास बहुत सारी इमेजेस देखने को मुझे मिल रही हैं। तो पर्टिकुलर जैसे कि ये हमारे पास एक इमेज है, तो इस इमेज के ऊपर टॉप, ये टॉप होता है, ये बॉटम होता है, ये राइट होता है और ये इस तरफ आपका लेफ्ट होता है, और ये आपकी इमेज होती है। तो इमेज ये जो है आपका ये कंटेंट है। इसके बाद, इसके बाद अगली जो लाइन है उसमें क्या होता है, कंटेंट के बाद होती है पैडिंग, मतलब पैडिंग कितने आसपास के एलिमेंट्स से वो दूर है। तो यहाँ पे इसके अगल बगल कोई एलिमेंट होगा उनसे दूर करना इसे, तो पैडिंग होती है। पैडिंग आपकी अगर सिंपल पैडिंग का टैग इस्तेमाल करते हो आप, तो मैं अगर यहाँ पे करके दिखाऊं तो देखो पैडिंग का अगर आप सिंपल इस्तेमाल करोगे तो आपको यहाँ पे पैडिंग भी मिलेगा। अगर आप सिंपल पैडिंग का इस्तेमाल करोगे तो चारों कोनों से इसकी पैडिंग बराबर हो जाएगी। सिंपल अगर सिर्फ एक कॉर्नर से करनी है तो आप लेफ्ट से करनी है तो लेफ्ट, टॉप से करनी है तो टॉप, बॉटम से करनी है तो बॉटम, राइट से करनी है तो राइट, एंड से करनी है तो एंड, स्टार्ट से करनी है तो स्टार्ट, पूरे ब्लॉक से करनी है, ब्लॉक के एंड से करनी है, ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज होती हैं।
तो पर्टिकुलर किसी एक दिशा में करनी है तो आप इस एक दिशा का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर पूरी चारों हर जगह से करनी है तो पैडिंग, सिंपल पैडिंग का इस्तेमाल कर सकते हो। तो पैडिंग इस तरीके से होती है, मतलब कितनी डिस्टेंस आप यहाँ पे बनाना चाहते हो बाकी ऑब्जेक्ट से। इसके बाद आती है बॉर्डर, आप कितना बॉर्डर देना चाहते हो, मतलब अपनी जो ऑब्जेक्ट है, कंटेंट है, उसकी कितनी बॉर्डर देना चाहते हो। तो वो बॉर्डर आप अगर सिंपल सारी चीज़ें करना चाहते हो तो सिंपल आप सिंपल बॉर्डर का इस्तेमाल कर सकते हो यहाँ पे बॉर्डर का, तो हर जगह से बॉर्डर मिल जाएगी। अगर सिंपल टॉप से देना चाहते हो, बॉटम से देना चाहते हो, लेफ्ट से देना चाहते हो, राइट से देना चाहते हो, तो आप वहाँ से भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और बॉर्डर की विड्थ आपको यहाँ पे प्रोवाइड करनी है, जो भी विड्थ आप यहाँ पे देना चाहते हो, ठीक है, इस तरीके से होता है। तो बॉर्डर की यहाँ पे देखो विड्थ दी तो ये ज़्यादा हो गई, तो कम देनी चाहिए आपको, तो वो डिपेंड करता है। इसके बाद आता है मार्जिन। मार्जिन होता है कि आप कितना उस इमेज को पर्टिकुलर दूर रखना चाहते हो आपके पेज से। जैसे आप बॉर्डर आप यहाँ पे दे देते हो अपना मार्जिन टॉप से, तो ये जो इमेज है टॉप से उतनी ही पिक्सल्स दूर बनेगी। अब देखो मैं यहाँ पे जाता हूँ, मैं लिखता हूँ मार्जिन टॉप, मार्जिन टॉप मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ एटलीस्ट 25 पिक्सल मेरा टॉप से ये नीचे डिस्प्ले हो। अगर अब मैं रिफ्रेश करूँ, अब ये रिफ्रेश नहीं हो रहा क्योंकि मैंने इसे कमेंट डाउन कर रखा है, तो थोड़ा सा कमेंट हटा देता हूँ इसकी, कंट्रोल एस से सेव करूंगा अब इसे, और अब इसे रिफ्रेश कर दूंगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो उतनी ही टॉप से ये दूर बनी है। अगर मैं लेफ्ट से दूर बनाना चाहता हूँ तो मैं लेफ्ट से प्रॉपर्टी दे दूंगा। कैसे, मार्जिन लेफ्ट मैं देता हूँ 50 पिक्सल्स, ठीक है, इतनी मैंने यहाँ से दे दी। रिफ्रेश करूंगा तो ये इतनी लेफ्ट से दूर बनेगी। तो मार्जिन होता है कितना आप डिफरेंस रखना चाहते हो दूसरे ऑब्जेक्ट या फिर पेज से, ठीक है, तो ये सब मार्जिन पे डिपेंड करता है। तो इस तरीके से आपका बॉक्स मॉडल होता है। तो अगर आप इस चार्ट को देखोगे तो यहाँ पे कंटेंट आपका बीच में है, इसमें आपकी विड्थ होती है इस तरीके से, हाइट होती है इस तरीके से, पैडिंग आती है, इसके बाद फिर बॉर्डर आता है आपके, फिर मार्जिन आता है आपका, इसके बाद लेफ्ट ये साइड होती है, राइट ये साइड होती है, बॉटम ये साइड होती है, टॉप ये साइड होती है। तो इन्हीं सारे के आस ही पास आपकी सारी प्रॉपर्टीज भटकती रहती हैं, ठीक है। तो इसी हिसाब से आपको यहाँ पे पर्टिकुलर किसी भी एलिमेंट को टारगेट करना होता है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा किस तरीके से बॉक्स मॉडल होता है। तो इसी पे सारी चीजें डिपेंड होती हैं, इसी पे सारा वर्क होता है। तो फटाफट से सीएसएस को भी यहाँ पे आप क्लोज करते हैं। तो इसके बाद अब मैं यहाँ पे आपको सीएसएस की दो खासियत और बता देता हूँ। यहाँ पे हम किसी भी कंटेंट पे एनिमेशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पे एनिमेशन के साथ साथ हम उसके की फ्रेम्स भी दे सकते हैं और भी बहुत सारे काम कर सकते हैं। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे आपको एनिमेशन दे के बता देता हूँ। अभी के लिए हमने ये इमेज ली थी, अभी के लिए हम इसे क्लोज कर देते हैं, मतलब कमेंट डाउन कर देते हैं। अब यहाँ पे अपने वेब पेज पे जाते हैं तो यहाँ पे हमारे वेब पेज में कुछ भी नहीं है। अब मैं यहाँ पे सैम्पल डॉट एच टी एम एल पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं दोबारा से उसी इमेज को ले आता हूँ। मैं लिखूंगा आई एम जी और एस आर सी और कार्स डॉट जे पी जी, इतना मैंने इमेज लिखी, इमेज मेरी आ जाएगी। अब दोबारा से इस इमेज वाले ऑप्शन को अनकमेंट कर देंगे और यहाँ विड्थ हाइट हमने उसकी ऑलरेडी दे रखी थी और ये मार्जिन टॉप लेफ्ट हमने दे रखा था। और अब इसे जाके यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो हमारी इमेज आ रही है, लेकिन पूरे फुल रेजोल्यूशन के साथ आ रही है। तो हमने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे हमने अभी टारगेट नहीं किया है, यहाँ पे हमें यहाँ पे टैग देना पड़ेगा क्योंकि हमने यहाँ पे आईडी नहीं दी थी इस बार। तो अब की मैं यहाँ पे जाता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे हमारी इमेज कुछ इस बड़े साइज़ के साथ आ रही है। तो मैं थोड़ा सा इसका साइज़ एडजस्ट कर देता हूँ, इसके विड्थ में कर देता हूँ फाइव हंड्रेड और इसकी हाइट में कर देता हूँ थ्री फिफ्टी।
ठीक है 350 करने के बाद मैं इसे रिफ्रेश करूँगा तो ये एक अच्छे साइज़ के साथ मेरे पास आ रही है। और थोड़ा सा छोटा करना चाहता हूँ तो और छोटा कर सकता हूँ 400 और इसकी 250 और आपकी रिफ्रेश करूँगा तो और थोड़ा छोटा साइज़ आ जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो मैं इसके ऊपर हॉवर कर रहा हूँ तो कोई भी यहाँ पे एनिमेशन मेरे को देखने को नहीं मिल रहा है। वहीं अगर मैं क्या करूँ, इस इमेज के ऊपर हॉवर करने का कोई एनिमेशन बनाना चाहूँ तो मैं वो भी दे सकता हूँ। कैसे दूंगा, मैं नीचे जाऊँगा, यहाँ लिखूंगा इमेज और कॉलन लगा के लिख दूंगा हॉवर, ठीक है, हॉवर। और हॉवर लिखने के बाद मैं जस्ट इसको कर्ली ब्रेसेस ओपन करूंगा तो मैं इसका क्या करूंगा, जैसे ही मैं इस पर हॉवर करूंगा तो इसकी जो विड्थ है वो थोड़ी सी इंक्रीज हो जाएगी, विड्थ इंक्रीज हो जाएगी। 400 पिक्सल पहले थी, अब हो जाएगी 450 पिक्सल्स, 450 पिक्सल्स। और इसकी जो हाइट है वो कितनी हो जाएगी, हाइट हो जाएगी 275 पिक्सल्स। और इसके बाद इसमें जो आपका हाइट विड्थ इतनी बड़ी हो जाएगी, प्लस यहाँ पे इसका जो कलर है वो कलर नहीं या फिर इतना बहुत है, इसकी विड्थ और हाइट थोड़ी सी इंक्रीज हो जाएगी। वहीं मैं इस पर एनिमेशन भी प्रोवाइड करना चाहता हूँ, यानी ट्रांजिशन भी प्रोवाइड करना चाहता हूँ तो मैं वो भी दे सकता हूँ। तो वो ट्रांजिशन मेरे को मेन इमेज वाले उसमें देना पड़ेगा, तो मैं जस्ट यहाँ ट्रांजिशन पे जाऊँगा, ट्रांजिशन का टाइम दूंगा जैसे 0.5 सेकेंड, और यहाँ पे ईज कर दूंगा, यानी एक छोटा सा एनिमेशन हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो बैकग्राउंड कलर पे जाके आप बैकग्राउंड कलर इसका चेंज कर सकते थे, कुछ इस तरीके के एनिमेशन आप दे सकते हो। जैसे मैं यहाँ लिखूंगा बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर, तो जस्ट मैं यहाँ पे बैकग्राउंड और कलर ये रहा, और बैकग्राउंड कलर मैं यहाँ पे दे सकता हूँ जो भी मेरे को ठीक सा लगता है, जैसे कि मैं ब्लैक दे देता हूँ। तो कंट्रोल ऐसे सेव करूंगा, अब इस पे जाके मैं रिफ्रेश करूंगा तो अब मैं जैसे ही इस इमेज के ऊपर जाऊंगा आप देख सकते हो ये इमेज बड़ी हो रही है। तो इस तरीके से आप यहाँ कर सकते हो। वहीं मैं आपको दूसरी चीज़ दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे हमने इमेज के साथ किया। वहीं अगर हमारे पास यहाँ पे इमेज ना है, इमेज की जगह हमारे पास यहाँ पे कोई टेक्स्ट है, तो मैं टेक्स्ट भी करके दिखा देता हूँ। मैं लिखता हूँ पी पैराग्राफ, और पैराग्राफ में यहाँ पे मैं आपकी क्लास दे देता हूँ, क्लास दे देता हूँ इसकी पैरा नाम से, और इसमें मैं टेक्स्ट प्रोवाइड कर देता हूँ दिस इज टेक्स्ट, कुछ भी टेक्स्ट मतलब। इसके बाद इसे मैं यहाँ पे जाके टारगेट करता हूँ। तो यहाँ पे टारगेट करने के लिए मैं क्या लूँगा, क्लास का नाम लूँगा, तो हैश, सॉरी हैश का सिंबल नहीं, डॉट का सिंबल लगाएंगे, डॉट के सिंबल के बाद क्लास का नाम पैरा, और जस्ट कर्ली ब्रेसेस ओपन करेंगे, और अब यहाँ पे इसका साइज देंगे फॉन्ट का साइज, तो फॉन्ट साइज, फॉन्ट साइज दे देंगे इसका 56 पिक्सल, 56 पिक्सल, और फॉन्ट की फैमिली दे देंगे, फॉन्ट फैमिली यहाँ पे हम दे देंगे क्या, कर्सिव, कर्सिव दे दी, और कलर दे देंगे इसका फॉन्ट का कलर, फॉन्ट स्टाइल और फॉन्ट कलर दो चीज़ें हमें देनी है। फॉन्ट कलर तो हम सिंपल दे सकते हैं ऐसे भी, फॉन्ट कलर और इसका फॉन्ट कलर रखेंगे थोड़ा सा डार्क सा इस तरीके से। और अब इस पे जाके रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का टेक्स्ट आ रहा है। तो अब मैं यहाँ पे इसकी भी प्रॉपर्टी लगा देता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे पैरा लिखा है तो मैं यहाँ जाके लिखता हूँ डॉट पैरा कॉलन होवर। आप आफ्टर और बिफोर वाला काम भी कर सकते हो कि मतलब आफ्टर कैसा रहेगा और आफ्टर क्लिक बिफोर क्लिक कैसा रहेगा, ये सब भी आप यहाँ कर सकते हो। होवर की जगह आफ्टर लगाना है आपको। तो जब इस पर होवर करा जाएगा, माउस ऊपर ले जाया जाएगा, तो इसका जो फॉन्ट का साइज है वो 56 से बढ़कर 86 हो जाएगा।
और इसकी जो फॉन्ट फैमिली है वो वही रहेगी, तो मैं फॉन्ट फैमिली में चेंज नहीं करूँगा, मैं कलर में चेंज कर दूंगा। कलर हो जाएगा इसका ये कुछ इस तरीके से ग्रे टाइप का। अब मैं इसे रिफ्रेश करूँगा तो अभी देखो कुछ भी नहीं हो रहा। अब आ, इसके ऊपर ले जाते ही आप देख सकते हो कैसे हो रहा है। तो इस तरीके से भी आप यहाँ पे एनिमेशंस कुछ इस तरीके के दे सकते हो अपने पर्टिकुलर चीज़ों के ऊपर। वहीं ये एनिमेशन मैंने आपको दे दिए। अब मैं यहाँ पे पर्टिकुलर एनिमेशन देना बताता हूँ कैसे दिया जाता है। अभी के लिए दोनों को मैं यहाँ पे हटा देता हूँ। अब की मैं यहाँ पे एक नया टेक्स्ट लेके आता हूँ। मैं लेके आता हूँ पी नाम के टैग के साथ, पी नाम का टैग, और पी नाम के टैग में लिखता हूँ दिस इज आदि, दिस इज आदि लिख दिया। और स्टाइल में जाऊँगा, यहाँ लिखूंगा डॉट, डॉट नहीं लिखूंगा, सिर्फ लूंगा पी, क्योंकि पैराग्राफ का टैग है, सिंपल एक टैग है। मैं अभी यहाँ पे पैराग्राफ के टैग में एनिमेशन प्रोवाइड करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा एनिमेशन और एनिमेशन की ड्यूरेशन दूंगा। एनिमेशन की ड्यूरेशन रहेगी फाइव सेकेंड, ठीक है, फाइव सेकेंड। मैं बॉडी पे भी दे सकता हूँ, मैं किसी भी, भी चीज़ पे दे सकता हूँ। तो मैं इस पैराग्राफ पे देना चाहता हूँ तो फाइव सेकेंड की ड्यूरेशन है, और कितनी बार ये रिपीट होगा एनिमेशन वो भी मैं दे सकता हूँ। तो एनिमेशन इटरेशन काउंट ये होगा सिर्फ और सिर्फ तीन बार, ठीक है। एनिमेशन का काउंट भी दे दिया, एनिमेशन की ड्यूरेशन भी दे दिया, एनिमेशन का नेम दे देते हैं। तो एनिमेशन नेम, नेम दे देंगे इसका एन वन, एन वन नाम से मैंने इसका नेम दे दिया। तो इसके नीचे जाके एनिमेशन हमें क्रिएट भी करना है। तो क्रिएट करने के लिए at the rate की फ्रेम्स का इस्तेमाल करेंगे। At the rate की फ्रेम्स स्पेस देके उस एनिमेशन का नाम एन वन, एन वन नाम का एनिमेशन है हमारा। इसके बाद कर्ली ब्रेसेस ओपन करके यहाँ पे एनिमेशन की इंफॉर्मेशन देंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखूंगा फ्रॉम, फ्रॉम, अब फ्रॉम के आगे मेरे को प्रॉपर्टीज़ का इस्तेमाल करना है। अब किस तरीके की प्रॉपर्टीज़ मैं ले सकता हूँ, जैसे कि मैं ले सकता हूँ एनिमेशन की प्रॉपर्टी में कि मैं ड्यूरे मतलब ले सकता हूँ उसका कलर। अभी यहाँ पे हम पैराग्राफ का कलर क्या रखेंगे, मैं यहाँ पे पैराग्राफ का कलर दे देता हूँ, कलर, कलर अभी इसका ग्रीन रखेंगे। तो यहाँ पे फ्रॉम में क्या होगा, और इस पे लिखना है कलर, कलर कौन सा देंगे मैं, हमारा जो पहले कलर है लाइम वाला कलर है, लाइम वाले कलर से हमें कहाँ जाना है, टू तक। तो टू में मैं यहाँ पे दूंगा, सॉरी टू, टू में मैं दूंगा कलर, और कौन सा कलर है, मैं कौन से कलर में जाना चाहता हूँ, मरून कलर में जाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ड्यूरेशन दी है इसकी पाँच सेकंड, पाँच सेकंड की जगह मैं कर देता हूँ टू सेकंड। कंट्रोल एस से सेव करूंगा, अपने पेज पे जाके रिफ्रेश कर दूंगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो फॉन्ट है उसका कलर चेंज हो रहा है और सिर्फ तीन बार चेंज होगा, ग्रीन से ब्राउन, ग्रीन से ब्राउन। तो ये तीन बार चेंज हो चुका, अब वापस से ग्रीन पे आके सेव हो चुका है। अगर मैं इसको इनफाइनाइट कर दूं यहाँ पे टू सेकंड की जगह इसकी ड्यूरेशन, ड्यूरेशन ही आइट्रेशन काउंट, तो ये अनलिमिटेड बार चलता रहेगा, यानी अनलिमिटेड जब तक मैं उसे क्लोज नहीं कर देता तब तक वो चलता रहेगा। रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो वो चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। तो इस तरीके का एनिमेशन दे सकते हो आप। पोजीशन चेंज करने का एनिमेशन दे सकते हो। पोजीशन चेंज करने का आप किस तरीके से दोगे, उसके लिए यहाँ पे आपको फ्रॉम टू की जगह क्या करना पड़ेगा, फ्रॉम टू की जगह आपको यहाँ पे उसकी पोजीशन देनी पड़ेगी। जैसे लेफ्ट मार्जिन लेफ्ट, उसका अगर अभी करंट में उसका मार्जिन लेफ्ट जो है अभी इसको ऐसे नहीं देना पड़ेगा, फ्रॉम टू भी करना पड़ेगा। फ्रॉम और कर्ली ब्रेसेस ओपन करा, मार्जिन लेफ्ट मार्जिन लेफ्ट, जैसे लेफ्ट से राइट का एनिमेशन देना है तो मैं लेफ्ट से राइट का दे रहा हूँ, आप टॉप से बॉटम या राइट से लेफ्ट कुछ भी दे सकते हो, वहाँ पे बस आपको मार्जिन वहाँ से फ्रॉम से रखना पड़ेगा वहाँ पर। तो मैं, मेरा मार्जिन लेफ्ट है जीरो पिक्सल, तो मैं यहाँ से ले जाना चाहता हूँ टू तीन सौ पिक्सल की दूरी तक, तो मैं यहाँ पे मार्जिन लेफ्ट दे दूंगा 300 पिक्सल, जब तक 300 पिक्सल की दूरी तक वो जाए ना तब तक वो रुके ना। तो इसकी ड्यूरेशन है दो सेकंड, दो सेकंड के अंदर ये वहाँ तक पहुँच जाएगा। कंट्रोल एस से सेव करता हूँ, इनफाइनाइट बार जाएगा, रिफ्रेश कर देता हूँ, ठीक है, रिफ्रेश कर देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दिस इज आदि, बार बार 300 पिक्सल की दूरी तक लेफ्ट से जाता रहेगा जब तक मैं इसको क्लोज ना कर दूँ। तो इस तरीके के एनिमेशन आप दे सकते हो। वहीं अगर मैं इसको मार्जिन लेफ्ट से की जगह मैं टॉप से रखूँ इसको टॉप से, तो देखते हैं कैसे जाएगा। रिफ्रेश करता हूँ तो ये देखो टॉप से जा रहा है। तो इस तरीके के एनिमेशन आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो। और भी बहुत तरीके के एनिमेशन आप प्रोवाइड कर सकते हो, जैसे 25%, 50%, आप किसी भी तरीके के एनिमेशन यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो। मतलब यहाँ पे अलग-अलग दिशाओं में आपको ले जाना है तो उस तरीके से आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो। आई होप आपको एनिमेशन देना किस तरीके से देते हैं ये भी यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। प्लस मैं आपको यहाँ पे बैकग्राउंड में एनिमेशन देके दिखा देता हूँ जिससे आपको और क्लियरिटी हो जाएगी। अभी के लिए मैं यहाँ पे देखो बॉडी हमने ऊपर बना रखा था, बॉडी को ओपन करेंगे यहाँ पे इस तरीके से, यहाँ पे बॉडी ओपन कर लिए हमने। तो यहाँ पे इन सभी कमेंट को हटाना पड़ेगा। तो यहाँ बॉडी हमने ओपन कर ली है, बॉडी का कलर हमने दे रखा था, तो बॉडी का कलर भी हमने दे रखा है, बॉडी की सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। तो यहीं पे जाके मैं बॉडी की और भी इन्फॉर्मेशन लूंगा, तो मैं जस्ट लिखूंगा बॉडी कॉलन होवर। तो मैं इसमें थोड़ा सा इस पर डिफरेंस करूंगा, थोड़ा सा डिफरेंट काम रखूंगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एनिमेशन का नेम दिया था यहाँ पे, एनिमेशन नेम। तो मैं जस्ट यहाँ पे जाके एनिमेशन का नेम दे देता हूँ। सबसे पहले आ, नेम, एनिमेशन नेम मैं इसका दे देता हूँ मेन बॉडी नाम से। मेन बॉडी नाम से मैंने इसका एनिमेशन नेम दे दिया, जैसे कि सेम मैंने नीचे भी दिया था यहाँ पे। तो उसी तरीके से मेरे को यहाँ पे इसके की फ्रेम्स भी सेट करने हैं। तो एनिमेशन नेम का मैं यहाँ की फ्रेम सेट करूंगा। हॉवर की जगह मेरे को क्या लेना है, at the rate की फ्रेम्स। मैं सिंपल वाले एनिमेशन कर रहा हूँ, जैसे कि आपके बैकग्राउंड चेंज करने के इस तरीके के एनिमेशन। हॉवर करने पे यहाँ पे बॉडी में हॉवर काम नहीं करता है, यहाँ पे की फ्रेम्स की मदद से हम एनिमेशन दे सकते हैं। की फ्रेम्स और कहाँ पे हम करने वाले हैं, मेन बॉडी के अंदर, मेन बॉडी, ठीक है। मेन बॉडी में यहाँ पे अब मैं आपको पैरामीटर देना बता देता हूँ। मैं यहाँ लिखूंगा जीरो परसेंट, जीरो परसेंट में हमारी जो बॉडी है उसका कलर क्या है, उसका जो अभी कलर है मेन बॉडी का वो है, आप देख सकते हो यहाँ पे ये वाला। इस कोड को मैं यहाँ से जस्ट कॉपी कर लूंगा कंट्रोल सी से। तो अभी मैं इसका बैकग्राउंड कलर दूंगा, बैकग्राउंड कलर है अभी करंट में ये वाला, तो जीरो परसेंट पे ये रहेगा। और ट्वेंटी फाइव परसेंट पे क्या रहेगा इसका बैकग्राउंड कलर, ट्वेंटी फाइव परसेंट पे इसका बैकग्राउंड का, आ, बैकग्राउंड का कलर क्या रहना चाहिए, बैकग्राउंड कलर, और बैकग्राउंड कलर रहेगा, ये थोड़ी सी यहाँ पे गड़बड़ हो गई है, यहाँ पे ठीक कर दिया। अब इस वाले जगह पे इसका जो कलर रहेगा वो रहेगा ब्लू, ब्लू। आप किसी भी तरीके से यहाँ पे कलर प्रोवाइड कर सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। 25 के बाद 50% पे इसका चेंज होगा, 50% पे इसका बैकग्राउंड कलर क्या रहेगा वो दोबारा से इसका चेंज कर देते हैं, उसका रहेंगे यहाँ पे ये वाला चॉकलेट कलर। इसके बाद 75% पे इसका कलर क्या रहेगा वो हम यहाँ से सेट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, उसका बैकग्राउंड कलर रहेगा आ, या फिर उसकी बैकग्राउंड इमेज रहेगी। उसकी बैकग्राउंड इमेज कौन सी रहेगी, हमने ऑलरेडी यहाँ पे रख रखी थी कार्स डॉट जे पी जी, जो कि इसी लोकेशन पे सेव है बैकग्राउंड इमेज हमारी। तो इस तरीके से आप यहाँ पे काम कर सकते हो, या फिर हम बैकग्राउंड कलर ही रखते हैं क्योंकि यहाँ पे कलर का काम है, तो बैकग्राउंड कलर और इस बार रहेगा क्रिम्सन, और हंड्रेड परसेंट पे भी एक बार प्रोवाइड कर देते हैं हंड्रेड परसेंट, और यहाँ पे background colour, background colour, background colour इस बार रहेगा सियान। कंट्रोल एस से सेव करेंगे, इसकी ड्यूरेशन दे देंगे यहाँ जाके, एनिमेशन ड्यूरेशन, ड्यूरेशन रहेगी टू सेकेंड की, ठीक है। और कितनी बार रिपीट होगा, तो एनिमेशन इटरेशन काउंट दे देंगे, इटरेशन काउंट होगा इनफाइनाइट, यानी वो रिपीट होता रहेगा। आप कंट्रोल एस से सेव करेंगे और अपने पेज को जाके रिफ्रेश कर देंगे। तो रिफ्रेश करा, अभी के लिए क्या आ रहा है हमारे पास, यहाँ पे हमारी इमेज आ रही है। इमेज क्यों आ रही है, क्योंकि हमने यहाँ पे इमेज लगा रखी है, तो इसे यहाँ पे कमेंट डाउन कर देंगे। कमेंट डाउन कर दिया, अब इसे रिफ्रेश करते हैं। तो आप यहाँ पे आप देख सकते हो एनिमेशन कुछ इस तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। अब ये इटरेशन इसकी अनकाउंटेबल है, मतलब इनफाइनाइट है, तो ये चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा जब तक हम इसे क्लोज नहीं करेंगे। तो इस तरीके से एनिमेशन आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो with the help of C S S. तो अभी के लिए बस इस सभी को कमेंट डाउन करेंगे, और कमेंट डाउन करने के बाद हम चलते हैं कहाँ पे, हम चलते हैं अपने जावास्क्रिप्ट के मॉड्यूल पे। जावास्क्रिप्ट के मॉड्यूल पे चल के अब हम जावास्क्रिप्ट के बारे में सीखेंगे, जावास्क्रिप्ट के बारे में समझेंगे कि किस तरीके से जावास्क्रिप्ट यहाँ पे हमारी काम करती है, किस तरीके से हम उसे।